इस समय सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाने वाला कमेंट के माध्यम से ये है कि उत्तर प्रदेश में सुपर टेट की परीक्षा कब होगी, उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा, क्या वर्ष 2024 में शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होने की संभावना है अथवा नहीं, इसके रिगार्डिंग डिटेल में एनालिसिस करने जा रहे हैं। अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। 2023 कैसे कैसे बीत गया आपको पता भी नहीं चला होगा और 2024 अब लगभग आने को है। 2023 में जनवरी फरवरी में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा ये प्रतिबद्धता जाहिर की गई थी कि एक आयोग का गठन किया जाएगा। पूरे साल बीतने के बाद अभी तक आयोग धरातल पर नहीं है। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर के अभ्यर्थियों को उम्मीद थी कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले एक बड़ी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा, लेकिन अब वो भी उम्मीद धीरे-धीरे धूमिल होती हुई दिख रही है, क्योंकि अभी तक राज्य सरकार इसको लेकर के पुरानी भर्तियों को ही एक तरीके से सामने पटल पर रख रही है। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख पा रहे होंगे, प्रदेश में विगत छह वर्षों में बेसिक शिक्षा परिषद में हुए अभूतपूर्व परिवर्तन, एक लाख चौंसठ हजार शिक्षकों के पद पर भर्ती। ये ट्वीट इसलिए सामने आया है क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि बिहार में जो शिक्षक भर्ती चल रही है वहां पर लगातार उत्तर प्रदेश राज्य सरकार को वहां की सरकार के द्वारा टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ के बहुत सारे कैंडिडेट वहां पर नौकरी पाए हुए हैं जो कि उत्तर प्रदेश में भर्ती को लेकर के जब मीडिया में सवाल पूछा गया तो उनके द्वारा लगातार ये कहे गए कि उत्तर प्रदेश में कोई भी भर्ती नहीं आ रही है, जिसकी वजह से वहां की जो राज्य सरकार है बिहार की, वो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार को कहीं ना कहीं एक तरीके से बार बार उनको टोक रही है भर्ती के मामले को लेकर के। और इसके बाद से ये ट्वीट सामने आया है कि छः वर्षों में उत्तर प्रदेश में एक लाख चौंसठ हजार शिक्षकों की भर्ती हो चुकी है। 2024 लोकसभा का जो चुनाव है उसमें लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीटों की अगर बात करें तो वो उत्तर प्रदेश में ही है और उत्तर प्रदेश को जीते बिना कोई भी पार्टी लोकसभा चुनाव को नहीं जीत सकती है। उत्तर प्रदेश में इस समय जो सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है वो आपको ज्ञात होगा कि राम मंदिर को लेकर के बना हुआ है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, इसके संबंध में लगातार वहां पर जो पुजारी होते हैं उनकी हायरिंग भी की जा रही है और इसी सब मुद्दे को लेकर के चुनाव लड़ा भी जाएगा। अगर मैं गलत नहीं हूं तो केंद्र सरकार के द्वारा जो खाद्यान्न आपूर्ति के लिए लाभार्थियों को मुफ्त राशन दिया जाता है उसकी अवधि पाँच साल के लिए बढ़ा दिया गया है। अगर आप पर कैंडिडेट देखेंगे तो लगभग पाँच किलो शायद राशन दिया जाता है गेहूं, और उस समय जब इसके पैसे लिए जाते थे तो मार्केट से आधे रेट पर लगभग बारह रुपया पर केजी के हिसाब से दिया जाता था। अगर पाँच केजी का जोड़ा जाए तो बारह गुणे पाँच यानी कि साठ रुपया होता है, यानी परिवार के एक सदस्य पर केंद्र सरकार साठ रुपया खर्चा कर रही है और अगर परिवार में पाँच सदस्य हैं तो तीन सौ रुपये एक परिवार पर खर्चा कर रही है। और ये इतना ज़्यादा मुद्दा हाईलाइट हुआ दो हज़ार उत्तर प्रदेश की पिछली विधानसभा चुनाव में कि लाभार्थी वाले मुद्दे को लेकर के ही फिर से सरकार बनी। यानी आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश की जहाँ तक बात है वहाँ पर रोजगार का भी मुद्दा बना ही नहीं। वहीं राजस्थान में उत्तर प्रदेश की जो वर्तमान सरकार है उनके द्वारा ये कहा जा रहा है कि अगर इनकी सरकार बनती है तो साढ़े चार सौ रुपये में सिलेंडर दिया जाएगा, जिसको लेकर के जो विभिन्न पत्रकार हैं उनके द्वारा सवाल उठाया जा रहा है कि जब राजस्थान में इस प्रकार के साढ़े चार सौ रुपये में सिलेंडर दिया जा सकता है तो फिर देश के अन्य राज्यों में जहाँ की जहाँ पर उत्तर प्रदेश से संबंधित पार्टी की सरकार है वहाँ पर इस प्रकार के छूट क्यों नहीं दिए जा सकते हैं। आज अगर हम लोग बात करें तो देश में सिलेंडर का दाम नौ सौ पैंसठ रुपया है और जो डिलीवरी चार्जेस जोड़ करके एक हज़ार पार हो जाता है। अब केंद्र सरकार जो एक परिवार पर मुफ्त राशन के नाम पर तीन सौ रुपये खर्च कर रही है, अगर वो राशन पर ना खर्च करके सब्सिडी के तौर पर सिलेंडर में दे दिया जाए या फिर जो पेट्रोल के दाम है, डीजल के दाम है, उसको अगर कम कर दिया जाए तो महँगाई ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। क्योंकि जो महँगाई आपको दिख रही है वो जाहिर सी बात है जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होता है उसकी वजह से सभी चीज़ें महँगी हो जाती हैं, चाहे आप राशन की बात कर लें, सब्जियों की बात कर लें या फिर कोई भी चीज़ ट्रांसपोर्टेशन की वजह से, क्योंकि जितना मांग जो ढुलाई में महँगा पड़ेगा उतना ही उस वस्तु का प्राइस ऊपर जाएगा। तो कुछ बेसिक चीज़ों को ध्यान में रख करके महँगाई को नीचे किया जा सकता है। लेकिन मुफ्त राशन चूंकि आपको हाथ में दिख रहा है, पाँच किलो राशन आपको हाथ में दिख रहा है, इस वजह से ये मुद्दे को पाँच साल के लिए और ज़्यादा एक्सटेंड किया गया है। और मैं यहाँ पर आप लोग को जरूर लग रहा होगा कि मैं ये सब भी बातें क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यही सब कारण है शिक्षक भर्ती ना आने का। शिक्षक भर्ती जो है वो रोजगार और एक तरीके से शिक्षा से संबंधित मामले से जुड़ा हुआ है। उत्तर प्रदेश में आप देखिए कब रोजगार मुद्दा बना हुआ है, और 2024 लोकसभा चुनाव भी जो भी होने वाला है उसमें भी रोजगार मुद्दा शायद ही बने। राम मंदिर सबसे बड़ा मुद्दा है और उसके बाद से मुफ्त राशन और ये सभी मुद्दे ही बन करके रह जाएंगे। जहां तक बात है शिक्षक भर्ती को लेकर के, बिहार, उत्तर प्रदेश से सटे बिहार राज्य के द्वारा लगातार उत्तर प्रदेश सरकार को लेकर के इस संबंध में टीका टिप्पणी की जा रही है। वहां के मंत्रियों के द्वारा यहां पर इसके संबंध में सवाल उठाए जा रहे हैं, लेकिन पुरानी भर्तियों को लेकर के आंकड़े प्रस्तुत कर दिए जा रहे हैं उत्तर प्रदेश के द्वारा। इससे आप साफ तौर पर समझ सकते हैं कि आने वाले साल में यानी 2024 में भी शिक्षक भर्ती को लेकर के कोई भी गंभीरता नहीं दिख रही है, क्योंकि शिक्षक भर्ती से पहले एक शिक्षक पात्रता परीक्षा कराने के लिए पहले ही राज्य सरकार ने प्रतिबद्धता, प्रतिबद्धता जाहिर कर दी थी और शिक्षक पात्रता पराने की, पात्रता परीक्षा कराने की कंडीशन में अभी तक आयोग का गठन नहीं हुआ है, जमीनी धरातल पर नहीं है। पहले आयोग बनेगा उसके बाद ये सभी चीज़ें हो पाएंगी। मतलब मान करके चलिए कि अभी लंबा समय लगेगा, ना तो यूपी टेट हुआ है और सुपर टेट की परीक्षा उसके बाद ही हो पाना संभव होगा। और जहां पर 2024 का लोकसभा चुनाव खत्म हुआ उसके बाद तो कोई मुद्दा ही नहीं है, क्योंकि आप जाहिर सी बात है अपनी मांगों को लेकर के चुनाव में ही तो राज्य सरकार को या फिर केंद्र सरकार को एक तरीके से आप घेर पाते हैं।
तो जब 2024 का लोकसभा चुनाव खत्म हो जाएगा, उसके बाद से उत्तर प्रदेश में 2027 में विधानसभा का चुनाव है। उससे पहले अगर बहुत ज़्यादा दबाव रहा तभी शिक्षक भर्ती आने की संभावना रहेगी। मतलब कि 2024 में तो कहीं से भी उम्मीद दिख नहीं रही है। नहीं दिखने का कारण यह है कि राम मंदिर सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है और रोजगार के मुद्दे पर बात नहीं हो रही है। तो सीधे तौर पर आप ये समझिए कि 2024 में शिक्षक भर्ती आने की संभावना बहुत कम है और अगर आ जाती है तो किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। 2024 के बाद से 2025-26 में उस समय की तत्कालीन परिस्थितियों के हिसाब से ही चीज़ें हो रही होंगी। हालाँकि ये मामला चूँकि आपको ज्ञात होगा कि कोर्ट में भी लंबित है और कई बार इस मामले को कोर्ट में लिस्ट भी किया गया सुने जाने के लिए। आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार से जवाब दाखिल करने के लिए बोला गया था। वहाँ पर जब तक कोई जवाब दाखिल नहीं होगा तब तक उस मामले को लिस्ट नहीं किया जाएगा और आगे सुनवाई नहीं हो पाएगी। तो ये सभी चीज़ें अभी चल रही हैं। तो इन सभी चीज़ों को लेकर के आप समझ सकते हैं कि 2024 में शिक्षक भर्ती आने की संभावना कितनी है। आप जरूर कमेंट करके बताइएगा कि 2024 में शिक्षक भर्ती आएगी अथवा नहीं, और अगर आने वाली है तो कब तक आने की संभावना है, कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। इस वीडियो का मकसद कतई को भी, कतई भी किसी को डीमोटिवेट करना नहीं है, लेकिन आप उन चीज़ों को उम्मीद के तौर पर ना देखें जिसके आने की संभावना बहुत कम है और उसके भरोसे ना बैठे, बल्कि अपने करियर को लेकर के किसी दूसरे विकल्प पर जरूर विचार करें। अन्य राज्यों में जो भर्ती आ रही है, केंद्र में जो भर्ती आ रही है, उन सब पर फोकस जरूर करें, क्योंकि हो सकता है कि इस एक भर्ती की वजह से आपकी एज भी निकल जाए और आप शिक्षक भर्ती के भरोसे बैठे रहें, क्योंकि उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी मुद्दा शायद नहीं होगा 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर के। आप जरूर कमेंट करके बताइएगा 2024 में शिक्षक भर्ती की आने की संभावना है अथवा नहीं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।